Epic सिर्फ एक शब्द नहीं बल्कि अपने आप में पूरा वाक्य है। रामायण, महाभारत, इनके बारे में किसने नहीं सुना होगा। ये दोनों epic ही तो हैं। आज का हमारा टॉपिक भी यही है। आज की इस वीडियो में हम epic क्या है, epic वर्ड का मीनिंग, epic की कैरेक्टरिस्टिक्स, epic की हिस्ट्री और भी बहुत कुछ epic से रिलेटेड डिस्कस करने वाले हैं। Hello guys, welcome to my channel, this is Rubeena Yusuf. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is epic? Epic क्या है? Epic एक पोयम होती है और ये पोयम इतनी लंबी होती है, इतनी लंबी होती है कि क्या बताएं। एक epic कई सारे बुक्स में लिखी जाती है, मतलब कि ये पोयम इतनी लंबी होती है कि इसे लिखने में कई सारी बुक्स लग जाती हैं। Epic पोयम के फॉर्म में एक लंबी कहानी होती है, यानी कि epic होती एक पोयम है लेकिन उसमें स्टोरी होती है, इसीलिए इतनी लंबी होती है ये। इस epic में बहादुरी वाली गाथाएं सुनाई जाती हैं, किसी बहुत ही फेमस हीरो की बहादुरी वाली कहानी सुनाई जाती है, फेमस हीरो के एडवेंचर्स की, उसकी क्वालिटीज़ की, उसकी किस्मत की, उसके एक्शंस की कहानी सुनाई जाती है epic में। Epic में कल्चर के सबसे परफेक्ट सिटीज़न को दिखाया जाता है। Epic का हीरो कल्चर को रिप्रेजेंट करता है। जो चीज़ें epic को सबसे डिफरेंट बनाती हैं वो है supernatural elements. Supernatural elements यानी कि epic के हीरो के पास जादुई शक्तियाँ टाइप होती हैं जो कि एक नॉर्मल बंदे के पास नहीं होती हैं, उसे बोलते हैं सुपरनैचुरल एलिमेंट्स। और epic में बहुत ज़्यादा गजब के एडवेंचर्स भी होते हैं। Epic कई और Subjects पर भी लिखी जाती है, जैसे कि कोई मोरल स्टोरी हो या कोई रिलीजियस स्टोरी हो गई वगैरह वगैरह। Epic का यूज़ पूरे वर्ल्ड में किया जाता है ताकि कोई रीति रिवाज हो या किसी हीरो की कहानी हो, उसे जनरेशन टू जनरेशन यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाया जा सके। इस epic का मेन फंक्शन होता है कि ब्रेव वॉरियर्स को इस epic के थ्रू मोटिवेट किया जा सके, उनके अंदर जोश भरा जा सके, क्योंकि अगर ब्रेव वॉरियर्स अपने पूर्वजों की बहादुरी वाली कहानी सुनेंगे epic में तो उन्हें इंस्पिरेशन मिलेगी। अब जानते हैं epic वर्ड का मीनिंग। Epic वर्ड एक एंशिएंट ग्रीक टर्म एपोस से लिया गया है, जिसका मतलब होता है सॉन्ग, स्टोरी या पोयम। गाइस, एंशिएंट ग्रीस के जो पोइट्स थे जैसे कि होमर, वो अपनी लंबी लंबी पोयम्स को गाया करते थे, इसीलिए इसका नाम पड़ गया epic. अब देखते हैं characteristics of epic. Epic के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या फीचर्स होते हैं। Epic को बहुत ही फॉर्मल स्टाइल में लिखा जाता है, यानी कि epic में जो लैंग्वेज यूज़ होती है उसमें ग्रामर का खास तौर पर ध्यान दिया जाता है। Epic में जो भी स्टोरी बताई जाती है वो स्टोरी बहुत लंबे टाइम पीरियड की होती है। Epic में थर्ड पर्सन नैरेशन होता है। नैरेशन यानी कि कहानी को सुनाना। गाइज, एक्चुअली नैरेशन तीन तरह के होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। तो गाइज, epic में थर्ड पर्सन नैरेशन होता है, यानी कि epic की कहानी को थर्ड पर्सन सुनाता है या नैरेट करता है।
जब कहानी के अंदर का कोई कैरेक्टर कहानी को नैरेट नहीं करता है, बल्कि कोई बाहर का कहानी को नैरेट करता है, तो उसे बोला जाता है थर्ड पर्सन नैरेशन। एक और चीज़, epic में सिर्फ थर्ड पर्सन नैरेशन नहीं होता है, बल्कि थर्ड पर्सन ऑमनिसिएंट नैरेशन होता है। अब ये ऑमनिसिएंट का मतलब क्या है? ऑमनिसिएंट का मतलब ये है कि नैरेटर कहानी के हर एक इवेंट, हर एक कैरेक्टर की नॉलेज रखता है और उसे ये भी पता रहता है कि कहानी में आगे क्या होने वाला है। Epic में राइम और रिदम भी होती है। रिदम यानी कि ताल या सुर, राइम यानी कि लाइंस के लास्ट में जो सेम साउंड आता है पोएम में उसे बोलते हैं राइम। Epic में Figure of Speech का भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि simile, metaphor etcetera. Epic बीच से यानी कि मिडल से स्टार्ट होती है, जिसे इन मीडिया रेस बोलते हैं, और फिर बाद में बाकी के इवेंट्स होते हैं। Epic स्टार्ट करते वक्त पोइट एक गॉडेस को याद करते हैं, गॉडेस म्यूज़, और उनसे epic कंप्लीट करने के लिए हेल्प मांगते हैं। ग्रीस और रोम में ऐसा माना जाता है कि गॉडेस म्यूज़ पोइट्स, पेंटर्स या कोई भी आर्टिस्ट को आइडियाज़ देती हैं और इंस्पायर करती हैं वर्क क्रिएट करने के लिए। तो गाइज़ ये थी epic की कैरेक्टरिस्टिक्स। अब देखते हैं epic के हीरो यानी कि epic के मेन कैरेक्टर के क्या-क्या फीचर्स होते हैं। सबसे पहला, epic के हीरो के पास सुपर नेचुरल पावर्स होती हैं। सुपर नेचुरल पावर्स यानी कि जादुई टाइप वाली शक्तियाँ। इन सुपर नेचुरल पावर्स को यूज़ करके हीरो बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम्स को फेस कर लेता है। और हाँ, हीरो की लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो प्रॉब्लम्स भी जादू टाइप वाली होती हैं। Epic के हीरो का बर्थ बहुत ही हाई क्लास फैमिली में होता है। इसमें जो हीरो होता है वो बहुत ज़्यादा ब्रेव होता है। हीरो बहुत ही बढ़िया वॉरियर होता है। हीरो का सोसाइटी में बहुत नाम होता है, लोग उसकी तारीफ़ करते हैं। हीरो के अंदर सारी मोरल क्वालिटीज़ होती हैं, जैसे कि ऑनेस्टी, मर्सी एक्सेट्रा। मर्सी यानी कि दया की फीलिंग। हीरो बहुत ही अच्छा ट्रैवलर होता है और वो काफ़ी जगहों पर ट्रैवल करता है। हीरो बहुत ही स्किलफुल होता है। हीरो के कई सारे सच्चे साथी भी होते हैं जो कि हीरो का हर मुश्किल में साथ देते हैं। और लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है, epic का जो मेन हीरो होता है वो history का कोई इंपॉर्टेंट फिगर होता है, कोई इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी होती है। ये थी epic के हीरो की कैरेक्टरिस्टिक्स। अब देखते हैं epic की history कि epic लिखना स्टार्ट कैसे हुआ। बड़े-बड़े स्कॉलर्स का मानना है कि epic पहले सिर्फ गाई जाती थी, उसे लिखा नहीं जाता था। ये पहले की परंपरा में ही था कि लोग हॉल्स में इकट्ठा हुआ करते थे epic को सुनने के लिए। Epic को प्रोफेशनल सिंगर्स गाया करते थे और लोगों का एंटरटेनमेंट भी हो जाता था। Epic किसी बैटल यानी कि किसी युद्ध के होने से पहले गाए जाते थे ताकि बैटल में लड़ने वाले वॉरियर्स को epic के थ्रू मोटिवेशन मिले।
स्कॉलर्स का मानना है कि the epic of Gilgamesh सबसे पहला और सबसे पुराना epic है। The epic of Gilgamesh तुरंत लिखा नहीं गया था, बल्कि बहुत लंबे टाइम तक ये स्टोरी सिर्फ सुनाई जाती रही। इस स्टोरी को सुना सुना कर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाया गया। इस स्टोरी को गा कर परफॉर्म किया जाता था और इसको बचा कर रखा गया तब तक जब तक इसे लिख नहीं दिया गया। The epic of Gilgamesh 2150 BC से भी पहले से सुनाई जा रही थी, लेकिन इसे 1300 से 1000 बीसी के बीच में लिखा गया। इतने लंबे टाइम बाद इसे लिखा गया। The epic of Gilgamesh ancient Mesopotamia के राजा गिलगमेश की कहानी है। गिलगमेश एक राजा होते हैं जिनके पूर्वज गॉड्स थे। इस epic में गिलगमेश एक सफ़र तय करते हैं जिसमें वो अमर रहने का सीक्रेट ढूंढते हैं। अमर रहने का यानी कि हमेशा ज़िंदा रहने का सीक्रेट। तो गाइस देखा आपने कि epic सिर्फ पहले गाई जाती थी, बहुत आगे जाकर epic लिखना स्टार्ट हुआ। अब देखते हैं मोस्ट फेमस epic के एग्जाम्पल्स। एक बहुत ही महान ग्रीक पोइट थे होमर। इन्होंने दो बहुत ही ज़्यादा फेमस एपिक्स लिखी हैं, इलियाड एंड ओडिसी। इन दोनों फेमस एपिक्स में होमर ने ट्रोजन वॉर के इवेंट्स के बारे में डिस्क्राइब किया है। ट्रोजन वॉर हिस्ट्री की एक बहुत ही फेमस वॉर थी। होमर की दोनों एपिक्स में simile और फ्रेजेस का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया गया है। गाइस simile एक Figure of Speech है। Simile में दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन किया जाता है। अगर simile के बारे में आपको डिटेल में जानना है तो आई बटन पर लिंक मिल जाएगी, उसमें मैंने सारे Figure of Speech को डिस्कस किया है। सेकंड है द इनियड। द इनियड एक epic है जो कि एक रोमन पोएट वर्जिल ने लिखी है। ये epic लैटिन लैंग्वेज में कंपोज करी गई थी। वर्जिल ने होमर की epic से इंस्पिरेशन ली और अपनी ये epic पोएम द इनियड लिखी। वर्जिल की इस epic में भी ट्रोजन वॉर और इस वॉर के खतरनाक इफेक्ट्स के बारे में डिस्कस किया गया है। थर्ड है बियोवुल्फ। एक और बहुत ही फेमस epic है बियोवुल्फ। ये जर्मैनिक स्टोरी है बियोवुल्फ की। बियोवुल्फ epic को बहुत लंबे टाइम तक लिखा गया, फिर जाकर ये epic सिक्स्थ सेंचुरी से इलेवेंथ सेंचुरी के बीच प्रिंट हुई। इस epic में बहादुर बियोवुल्फ की स्टोरी बताई गई है जो मॉन्स्टर ग्रैंडल को मारकर राजा बना। बियोवुल्फ ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी गई है। फोर्थ है द निबेलंगन लीड। ये भी एक जर्मैनिक epic है जो कि 1200 एडी में लिखी गई। इस पोएम में सीगफ्रीड के बारे में बताया गया है जो कि एक जर्मन हीरो था। फिफ्थ है द डिवाइन कॉमेडी। ये epic दांते एलिग्री ने लिखी है। इस epic को दांते ने 1320 में कंप्लीट किया था। इस epic में दांते को एज अ कैरेक्टर दिखाया गया है जिसने हेल और हेवन में ट्रैवल किया है। सिक्स्थ है द फेरी क्वीन। ये epic पोएम एडमंड स्पेंसर ने इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी थी और ये epic 1590 में पब्लिश हुई। ये वही वर्क है जिसमें एडमंड स्पेंसर ने स्पेंसेरियन स्टैंजा को इन्वेंट किया।
सेवेंथ है Paradise Lost. Paradise Lost John Milton की लिखी हुई एक epic है जो कि 1667 में पब्लिश हुई। नेक्स्ट है इडिलस ऑफ द किंग। ये भी एक epic पोएम है जो कि एल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने लिखी थी। कुछ टाइम बाद epic काफ़ी ज़्यादा डेवलप हुआ। पोइट्स जैसे कि लॉर्ड बायरन, अलेक्जेंडर पोप, इन्होंने epic में कॉमिक इफेक्ट डाला। कॉमिक इफेक्ट यानी कि हंसाने वाला इफेक्ट। लॉर्ड बायरन की epic डॉन हुआन, इसमें लॉर्ड बायरन ने कॉमिक इफेक्ट डाला था। इसी तरह अलेक्जेंडर पोप ने भी the rape of the lock में कॉमिक इफेक्ट डाला था। कुछ सीरियो कॉमिक एपिक्स भी हैं। सीरियो कॉमिक epic यानी कि ऐसी epic जो सीरियस भी होती हैं और कॉमेडी भी होती है उसमें, उसे बोलते हैं सीरियो कॉमिक epic. एक फिफ्टीन सेंचुरी के इटालियन पोइट थे लुइजी पुल्ची, उन्होंने एक सीरियो कॉमिक epic लिखी थी मार्गांटे। और भी कई सारी एपिक्स लिखी गई हैं जैसे कि एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग की ऑरोरा ली, फ्रैंक स्टैनफोर्ड की the battlefield where the moon says I love you, Anne Waldman की the Lewis trilogy, William Carlos Williams की पैटरसन, ल्यूसान की फार्सेलिया। ये एक रोमन epic पोएम है जिसे लैटिन लैंग्वेज में लिखा गया है। लूडोविको एरियोस्टो की ऑरलैंडो फोरियोसो, टॉर्केटो टासो की जेरूसलम डिलीवर्ड, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दो और epic हैं जो कि इंडिया में बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं, वो है रामायण और महाभारत। महाभारत एक epic है। महाभारत में एंशिएंट इंडिया के कुरुक्षेत्र वॉर की स्टोरी बताई गई है। महाभारत शायद पहले कहानी की तरह सुनाई जाती होगी लोगों को सीख देने के लिए। फिर महाभारत लगभग 400 बीसी में संस्कृत लैंग्वेज में लिखी गई और अब ये epic हिंदू रिलीजन में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सोर्स है। रामायण भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंडियन epic है जो कि संस्कृत में लिखी गई है। रामायण को वाल्मीकि ने लिखा था और महाभारत को व्यास ने। सो गाइज ये थी epic. होपफुली video हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगे तो ढेर सारे लाइक्स और प्यारे प्यारे कमेंट्स करें और फ्रेंड के साथ शेयर करें। लेफ्ट हैंड साइड पर आने वाली वीडियो को भी प्यार दें। Thanks for watching.